हेलो फ्रेंड्स टॉपर्स रिंग में आपका स्वाल्ट है आज का हमार टॉपिक है फंक्शन ऑफ मेनेजमेंट फंक्शन ऑफ मेनेजमेंट में हम पढ़ेंगे कि मेनेजमेंट के क्या-क्या कि फंक्शन होते है क्यक्किया करती है मेनेजमेंट मेनेजमेंट तो मेनेजमेंट का इसको इसको weekend में तो इसको शॉर्ट-कट जो किए है इसका वह है पी ओ O, S, D, C, यह function of measurement के shortcut keys है, P for planning, O for organizing, S for staffing, D for directing, and C for controlling, तो आईए इन सभी को हम rate करते हैं, first one, planning, planning को हिंदी में कहते हैं, योजन, so planning is the function of determining in advance, what to do, when to do, how to do, and who is going to do it, यानि planning, एक ऐसा function है, जो चीज़ों को determine करता है, decide करता है, advance में, हम पहले से उसे decide कर लेती हैं, what to do, क्या करना है, when to do, कब करना है, how to do, कैसे करना है, and who is going to do, और उस काम को कौन करेगा, तो यह तो हमारा हो गया planning, यानि P4 part हमारा complete हो गया, number second आता है हमारा organizing, यानि management का दूसरा function है, organizing करना, यानि चीज़ों को arrange according to system, हम चीज़ों को arrange करते हैं पहले, यानि हमने जो plan बनाया है, उस के लिए हमें चीज़ों को assign करना पड़ेगा, जो ज़ोग डूटिति है उनको ज़ोटियां तो उनिक्त कराने पड़ेंगी शल्ट संपाइन करना हुग। यानि जो लोग लोग काम करेंगे उनके लिएक संपराना जन्य खरेंड काम करने। दिने को अर्णिकार बनाने होंगे और दोंके स्ब्सक्राइब हैच festive plan को बनाने के लिए चिन रिसोर्सिस की हमें हावाश चक्ता होगी, वो हम सब जगे बाटेंगे, उन सभी लोगों को बाटेंगे, यह सब जी हम और नाइज करेंगे, ओके, नमबर थर्ट आता है, स्टाफिंग, स्टाफिंग का मतलब होता है, अब जो लोग हमारे काम करेंगे, हम बोलते हैं स्टाफिंग, इट इस फाइंडिंग राइट प्यूपिल, फॉर दा राइट जोग, बाइफ लोगों को दूनेंगे, उस सही परजन को दूनेंगे, जो वो सही काम करेगा, यानि हम लोगों को खोजेंगे, फाइंड करेंगे, एक सही परजन की खोज की जाएगी, एक सही काम को करने के लिए, by the following series of steps including training and development और इस काम को हम कराने के लिए step by step उसका हम training भी करेंगे और उसका development भी करते रहेंगे यानि उसको दिरे दिरे सिखाएंगे चाहिए वो training करते रहेगा, स्थीक किसी काम करेगा और उसका हम development करेंगे यानि उसका विकास करेंगे नंबर फॉर्थ आता है directing अब जिलनों को हमने काम के लिए रखा है यानि हमने planning कर ली, organizing कर लिया जिलनों को काम करने के लिए रख लिया लोगों को staffing के लिए अब staffing के बाद हमारा काम आता है directing का यानि management function में लोगों को सही दिशा दिखाना या रास्ता दिखाने वाला डारेक्टिंग के लाता है तो डारेक्टिंग का काम क्या है इट इस leading leading, leading का मतलब होता guidance करने वाला advice देगा, discipline में रहने के लिए उनसे कहेगा, influencing यानि वो अथिकार जमाएगा डारेक्टिंग का क्या हरेगा हम परातकार जमाएगा हम वो काम करने को बुलेगा motivating हम को करेगा encourage और support करेगा यानि it is leading, influencing, motivating employees to perform tasks assigned to them यानि जो employee को हमने काम दिया है यानि निक्त किया है उनको इस काम के लिए उन पर हम leading करेंगे leading का अंतलब हो था, guidance करेंगे उनको discipline रखने को, काम करने को कहेंगे उसके बाद influencing हम उनके काम के लिए उनने अथकार बताएंगे उनको motivate करते रिए encourage करेंगे, support करेंगे जिससे कि जो काम उनको सौपा गया है, वो काम को perform करेंगे इसके अंदर चातर एक activity होती है it includes four activities इन directing के अंदर चार काम है, एक तरह से रहे जाया पहला है supervision का कम supervision में वो आपको देख रहे करेगा आपड़ दूसरा है communication वो आपसे बाचित कर सकता है आपका opinion जानेगा क्या आपकी राय है, आपसे राय ले सकता है, या आपको राय दे सकता है leadership में आपको आप पर प्रधानता बनाएगा वो यानि आपको रहा देखा सकता है motivation में encouragement और support देगा तो ये था हमारा directing का part और हमारा last part आता है controlling, अब सभी काम करने के बाद उन सभी पर control करना होगा तो controlling कैसे करेगा controlling is the management function controlling management function का एक part है of monitoring organizational performance towards the attainment of organization goal यानि जो भी हमारी पूरी whole organization का जो goal है उसको पाने के लिए जो भी organization काम कर रही है उस पर monitoring का काम करेगा यानि निगराने का काम जिससे के सही काम जो भी काम हो रहे हैं उन को देखेगा उन पर निगराने करेगा यानि attainment का मतलब पाने के लिए towards था यानि के लिए पाने के लिए यानि सजो गुनाइशन के जो भी goal है उन सभी को पाने के लिए काम जो करेगी organization उस पर monitoring का का मतलब करेगा वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें थैंक्स पर वाचिंग चैनल